हेलो दोस्तों, Dairy Problems Solutions विच ਤੁਹਾਡਾ स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे न्यूट्रीसेक एडवांस बोलस के बारे में। तो दोस्तों ये जो बोलस है ये कारगिल कंपनी का एक वेट केयर कंपनी का एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है और जो इसका रिज़ल्ट भी बहुत बढ़िया है। तो दोस्तों आज हम डिटेल में बात करेंगे कि ये जो बोलस किस बीमारी में काम आती है और कैसे देनी है, कितनी इसकी डोज है। तो पूरी जानकारी के लिए पूरी वीडियो ज़रूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें ताकि जो हमारी लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो है वो आप तक पहुंच सके और आपका पूरे का पूरा फ़ायदा हो सके। तो दोस्तों ये जो न्यूट्रीसेक एडवांस बोलस है, यदि आपका पशु हीट में नहीं आ रहा, यानी कि खुल के हीट में नहीं आ रहा, साइलेंट हीट है, किसी भी तरह की हीट की प्रॉब्लम है, तो आप ये एक बोलस यो गोली डेली अपने पशु को दे सकते हैं। तो दोस्तों ये जो न्यूट्रीसेक एडवांस बोलस है ये एक chelated trace mineral vitamin antioxidant और बायोक्रोमियम बोलस है। तो दोस्तों इसके प्रिंट रेट की बात करें तो इसको चालीस और एक सौ चालीस इसका प्रिंट रेट है और एक सौ बीस में जब बाज़ार में से आपको आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों वेटकेयर कंपनी की ये जो बोल्स है ये देखिए, ये ऐसी बोल्स होती हैं। ये एक डिब्बी में सात बोल्स होती हैं। एक जो डिब्बी होती है उसमें सात बोल्स होती है। इसका जो प्रिंट रेट है वो एक सौ चालीस है। तो दोस्तों आपके पशु को हीट की संबंधित कोई भी समस्या है तो दोस्तों ये एक से दो गोली, यदि ज़्यादा वीकनेस है तो एक सुबह एक शाम गोली आप दे सकते हैं। ये सात बोल्स इसमें होते हैं एक डिब्बी में, तो आप पहले एक डिब्बी दे, यदि आपका पशु प्रॉपर हीट में नहीं आ रहा तो आप चौदह दिन और वरना आप इक्कीस दिन भी सात डब्बियाँ अपने पशु को खिला सकते हैं। आपके पशु को किसी भी तरह की हीट की समस्या, चाहे आपके पशु को infertility की समस्या है, आपका पशु गाभन नहीं हो पा रहा, चाहे आपका पशु को यदि कई बार क्या होता है कि आपके डेढ़ और दो साल की झोटी होती है, चाहे वैड़ होती है, उसकी बच्चेदानी बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है। उसकी बच्चेदानी कमज़ोर होती है, डॉक्टर साहब गन भी उसमें से पास करने की कोशिश करते हैं लेकिन उससे गन भी पास नहीं हो पाती। तो उस पोजीशन में आप एक सुबह एक शाम दो गोली पंद्रह सोलह दिन लगातार अपने पशु को खिला सकते हैं। और यदि नेक्स्ट टाइम इक्कीस दिन के बाद आपका पशु हीट में आएगा तो आपको ये पशु की बच्चेदानी है, वो उसकी जो ग्रोथ है उसकी बढ़नी शुरू हो जाएगी, उसका जो अंडा है सही बनना शुरू हो जाएगा, उसका जो कंसीविंग रेशो है, कंसीव करने की समर्थता है वो बढ़ जाएगी और वो गाभण होने की समर्थता जो है उसकी वो बढ़ जाएगी। तो दोस्तों, यदि आपके पशु को बच्चेदानी के संबंधित कोई भी समस्या है तो आप इस बोलस को दे सकते हैं। इसमें मिनरल विटामिन भी है और एंटीऑक्सीडेंट है। एक तो ये बीमारी को भी कवर करती है, दूस, दूसरा यदि कोई बीमारी हो जाती है उसको भी कवर करती है और ये किसी एंटीऑक्सीडेंट यानी कि कोई ऐसी वैसी बीमारी भी नहीं होने देती। तो दोस्तों, इस पर साफ लिखा हुआ ये देखिए, हेल्प्स इन टाइमली हीट, तो हीट एंड ओवालेशन, वो सही समय पर हीट आएगी, सही समय पर इसका जो अंडा है वो टूटेगा, तो helps in improve conception rate. तो ये पशु के ये कंसेप्शन रेट होते हैं, कंसीव पशु बहुत जल्दी कर जाता है, गाभण हो जाता है। जो रिपीट ब्रीडर्स होते हैं उनके लिए भी इसका जो रिजल्ट है बहुत बढ़िया है। हेल्प्स इन मेंटेन फर्टिलिटी। तो दोस्तों, ये फर्टिलिटी को मेंटेन करके रखती हैं, इसीलिए पशु के जो गाभण संबंधी होने की कोई भी समस्या आपके पशु को है, चाहे वो गाय है, चाहे भैंस है, चाहे भेड़ बकरी है, तो दोस्तों भेड़ बकरी में आप आधी से एक बोल्स एक दिन में दे सकते हैं और जो बड़ा पशु उसको एक से दो पशु आप अपने पशु को दे सकते हैं। और छोटे जो वैड़े होती हैं, यदि जिनकी बच्चेदानी कमज़ोर है तो आप उसको दो बोल से डेली खिला सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपके पशु कोई ऐसी समस्या है तो आप ये कारगिल का बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है, ये बोल्स दे सकते हैं। तो दोस्तों <coughs> कई बार क्या होता है, आप इसको एआई करवाने के बाद भी अपने पशु को दे सकते हैं। यदि आपने अपने पशु को एआई करवा दी तो एक बोल्स डेली आप लगातार 21 दिन तक अपने पशु को दोगे तो उससे भी आपके पशु को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, क्योंकि पहली बात तो है कि एआई करवा, यदि आपने एआई के बाद दे दी तो आपका पशु तकरीबन उसी समय ही गाभण हो जाएगा, रह जाएगा, तो नहीं तो वरना जब आप 21 दिन के बाद दोबारा एआई करवाओगे तो उससे आपके पशु को जो गाभण होने की समर्थता है वो दुगुनी हो जाएगी और वो गाभण भी हो जाएगी। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि मेरी दी हुई जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।